नमस्कार दोस्तों, और इस वीडियो में बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा सा अंदर से अब बात करेंगे, ठीक है। हमने बाहर वाली चीज़ें देख ली थी, कहाँ कौन से सागर है, कहाँ कौन से नदी है, झील है, थोड़ी सी मतलब हमने देखा था कौन कौन से स्टेट में डिवाइड है, ठीक है। ग्रेट बैरियर द्वीप भी हमने देख लिया था और शार्क खाड़ियाँ हमने देखी थी, ठीक है। और पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण में कौन कौन से सागर है, ये सब चीज़ें हमने वहाँ पर देख ली थी, ठीक है। इसलिए वो चीज़ें हम डिस्कस नहीं करेंगे और इसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं इसमें डिस्कस करने के लिए, वो हम देखेंगे। अब इसमें हम देखेंगे कि कौन सी नदी है, कौन सी झीलें यहाँ पर पाई जाती हैं, कौन सी जलवायु यहाँ पे पाई जाती है, इन सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। बहुत जल्दी ऑस्ट्रेलिया ख़त्म हो जाएगा और उम्मीद है कि इसके बाद आपको ज़्यादा चीज़ें देखनी नहीं पड़ेंगी, ठीक है। एक दो संधि की और हम लोग बात करेंगे, उसके बाद हम लोग चीज़ें करेंगे, ठीक है। एक्चुअली वहीं से शुरू करेंगे, ठीक है। इससे पहले चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे बहुत सारी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे जिससे आपकी स्टडी को हम लोग बहुत जल्दी ही सरल बनाने वाले हैं और कितनी तेज़ी से रिवीजन किया जाता है वो भी मैं इस लेक्चर के द्वारा आपको दिखाना चाहता हूँ कि लोग सोचते हैं कि ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड ज्योग्राफी रिवाइज करने के लिए बहुत टाइम चाहिए। नहीं, बहुत टाइम नहीं चाहिए। यदि आपको एक दिन में सब कुछ रिवाइज करना है ना, तो आप इन वीडियो से सीख सकते हैं कि कैसे हमें चीज़ों को रिवाइज करना है, ठीक है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हमने देखा था कि मतलब हमने ऑस्ट्रेलिया की पूरी अवधारणा देख ली थी, दो बटे तीन बाद मरुस्थली था यहाँ पे, ठीक है। हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, इन सब चीज़ों से घिरा हुआ, ठीक है। अब एक संधि को हम दो संधियाँ एक्चुअली यहाँ देखेंगे, दो संधियों से हम चीज़ों को ख़त्म शुरू करेंगे, ठीक है। पहली चीज़ जो होगी वो हमारी जो पहली संधि होगी वो होगी बास जल संधि, ठीक है। इसको ज़रा इंडिकेट कर लीजिए, ये है हमारा बास बास जन जल संधि वाला एरिया, ठीक है। बास जल संधि ये वाला एरिया, ठीक है। इसको आप देखिएगा क्योंकि बास जल संधि इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया को अलग करती है, ठीक है। इसके साथ ही एक यहाँ पर एक जल संधि है, यहाँ पर इस वाले एरिया में, ठीक है, यहाँ पर ये क्या करता है, ऑस्ट्रेलिया को पपुआ न्यू गिनी से क्या करता है, अलग करता है। और इस जल संधि का नाम है टोरस जल संधि, ठीक है। ओके, दो जल संधियां हो गई, ठीक है। तो तस्मानिया और, और क्या बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में हमने देख लिया, पपुआ न्यू गिनी। और ये वाला एरिया यदि आप देखेंगे, ये वाला एरिया यहाँ पर कोने पर एरिया देखेंगे तो आपको देखेगा न्यूजीलैंड, ठीक है। ये वाला एरिया जो आप देखेंगे वो है हमारा न्यूजीलैंड, तो उस पर हम लोग अलग से वीडियो बात करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जलधाराओं की हम जल्दी से बात कर लेते हैं, यहाँ पर कौन कौन सी जलधाराएं। तो पहली जलधारा जो होगी वो होगी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया ठंडी जलधारा, ठीक है। जलधाराओं का सीधे से मैप हम चलते हैं, मैप से सारी चीज़ों को हम लोग इंडिकेट कर देंगे, ठीक है। आपको कुछ भी ज़्यादा सोचना ही। अब यहाँ पर देखिए सारी सारी जलधाराएं मैंने इकट्ठा कर दी हैं। तो हम लोग पहले बात करेंगे कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जलधारा, तो ये है हमारी कौन सी पश्चिम पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जलधारा, अब देखिए जो ब्लू लाइन होगी ना उसको हम लोग ठंडे से रिप्रेजेंट करते हैं। ब्लू लाइन जो होगी वो ठंडे से रिप्रेजेंट करेंगे और जो रेड लाइन होगी वो गर्म जलधारा जलधारा होगी, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप क्लियर रखिएगा अपने माइंड में, ठीक है। तो पहले हम लोग बात करते हैं पश्चिमी जलधारा, जो क्या होती है वो ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी हिस्से में चलती है। इसमें चलती है पश्चिमी हिस्से में, और इसी पे एक जलधारा ये है जिसे हम लोग दक्षिण पूर्वी जलधारा, जो ये वाला एरिया पूरा कवर करती है, दक्षिण विषुवतीय धारा, ठीक है, दो हो गई। फिर इसको हम लोग देखेंगे नीचे जो आएंगे थोड़ा सा, तो ये है अटलांटिक का प्रवाह, ये भी क्या है नीचे आप जानते हैं अटलांटिक वाला एरिया है, तो ये अटलांटिक का प्रवाह ये भी क्या है एक तरह की ठंडी जलधारा है, और यही जलधारा जो है ये लगभग यहाँ पर चलती है, और यही यही जलधारा एनकाउंटर खाड़ी के आसपास भी चलती है, ठीक है, ओके। इसके बाद हम लोग देखेंगे पूर्वी जलधारा, तो पूर्वी जलधारा ये वाली पूर्वी जलधारा है, ठीक है, इस वाले एरिया को कवर करती है, ठीक है। ये क्या है एक तरह की गर्म जलधारा है, ठीक है, इसका रूप थोड़ा इस टाइप का होगा। अच्छा, इसके मैक्सिमम जो टेम्परेचर ऑस्ट्रेलिया का है, तो मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो कितना है, 58 डिग्री है, 58 अट्ठावन सेंटीग्रेड क्या है इसका मैक्सिमम टेम्परेचर, और मिनिमम टेम्परेचर जो है वो है माइनस बाईस। देखिए यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, तो माइनस बाईस का इसका मिनिमम टेम्परेचर होता है, ठीक है, ओके, क्लियर है। तो सारी धाराएं हो गई, पश्चिमी हो गई, पूर्वी हो गई, और सारी जलधारें हमने देख ली, विषुवत रेखीय दक्षिण वाली भी हमने देख ली है, ठीक है। इसके बाद हम लोग थोड़ा देखेंगे ग्रेट बैरियर द्वीप। तो ग्रेट बैरियर द्वीप के लिए हमने कौन सा मैप, एक मैप को हम लोग देखेंगे ग्रेट बैरियर, ठीक है। वैसे मैं पिछली बार पिछले वाले वीडियो में ग्रेट बैरियर को मैं इंडिकेट कर चुका था, पर यहाँ पर इस मैप से आप देखेंगे तो चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। तो ग्रेट बैरियर का अब आप देखेंगे तो ये वाला एरिया जो है, ये वाला एरिया जो है वो एक्चुअली ग्रेट बैरियर का कहलाता है। इसी में ग्रेट डिवाइन श्रेणी भी आती है, इसी में ऑस्ट्रेलियन अल्पास भी आता है। यहीं पर ऑस्ट्रेलियन अल्पास की ही एक चोटी है जिसे हम लोग बोलते हैं माउंट कोसोइको, ठीक है। कोसोइको, कोसोइको थोड़ा अजीब सा नाम है, कोसोइको एक इसकी हाईएस्ट पीक है, चोटी है जो ऑस्ट्रेलिया में पड़ती है, ठीक है। एडिलेड और पर्थ याद रखिएगा, इसका हम इस्तेमाल आगे करेंगे, ठीक है, ओके। अब थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं, ये तो हो गई। हाँ, ग्रेट बैरियर द्वीप क्यों बहुत ज़्यादा फेमस है, पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था, क्योंकि यहाँ पर क्या है, प्रवाल भित्ति का एक बहुत बड़ी कॉलोनी है, क्या है, ठीक है, बहुत बड़ी कॉलोनी है जिसे हम लोग मूंगे की चट्टान भी कहते हैं, ठीक है। लगभग ये 1940 किलोमीटर के आसपास ये पूरा एरिया कवर करता है, ठीक है, यहाँ से पूरा एरिया ये कवर करता है, ठीक है, इसलिए भी ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा फेमस है, ओके। आगे चलते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग को यदि हम बात करेंगे, ये वाला एरिया, जो ये वाला एरिया है ये हमारा कौन सा होगा, पूर्वी भाग एरिया हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर जो मैक्सिमम ऊंची चोटी वो मैंने बता दी है। अच्छा, यहीं पर क्या है हमारा ब्लू लैंड और ब्लू लैंड, न्यू लैंड और ब्लू लैंड दोनों ही यहीं पर ही एरिया पाया जाता है। तो यदि आपसे पूछ लग, पूछ सकता है कौन सा एरिया पश्चिमी, पूर्वी, दक्षिण, तो आप बता सकते हैं ब्लू लैंड और न्यू लैंड का एरिया जो पड़ता है वो पूर्वी साइड में पड़ता है, ठीक है। ओके, अब थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं, थोड़ा सा अंदर चलेंगे। ये वाला एरिया तो ये जरा मैप देख लिए तो यहाँ से एकदम क्लियर रहेगी कि विक्टोरिया कहाँ है, न्यू साउथ वेल्स कहाँ है, क्वींसलैंड कहाँ है, ये सब चीज़ें यहाँ पर आप देख लीजिए कितने डिवाइड में ऑस्ट्रेलिया बटा हुआ है, ठीक है। ओके, अब थोड़ा सा हम लोग अंदर थोड़ा प्रस्थान करेंगे, ठीक है। अंदर जब हम प्रस्थान करेंगे तो यहाँ पर आप आपको देखेंगे तो आपको कई तरह की झीलें मिलेंगी, कई झीलें यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। तो जिसमें से हम कुछ झीलों को हम लोग कवर करते हैं, ठीक है। थोड़ा मैप धुंधला है तो थोड़ा एडजस्ट करिएगा। तो यहाँ पर कई झीलें हैं, कहने को तो यहाँ पर झीलें बहुत हैं, पर तब भी ये मरुभूमि का देश कहा जाता है क्योंकि यहाँ नदियाँ नहीं हैं, ठीक है। एक्चुअली जो पानी होता है वो नदियों के फ्लो से पूरे देश में फैलता है, पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर झीलें बहुत हैं, जिसमें से मैं सबसे पहले उनको आइडेंटिफाई करूँगा जो खारे पानी की झीलें हैं, ठीक है, जिसमें खारा पानी मिलता है। तो एक तो उसमें हो गया डिस डिस डिसअपॉइंटमेंट लेक, ठीक है, पहला एरिया हो गया डिसअपॉइंटमेंट लेक। फिर इसके बाद हमारी हो गई, उसके बाद हो गई कैरी झील। कैरी झील हमारे पास क्या है, यहाँ पर ये है कैरी झील, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास हो गई मैकले, मैकले झील, ये हमारे पास हो गई, ठीक है, मैकले झील हो गई। और एक हो गई हमारी कनर्जी, कनर्जी झील, ठीक है। तो ये जो एरिया है ये ये झीलें किस लिए जानी जाती है, ये खारे पानी के लिए जानी जाती है, ठीक है। किसके लिए जानी जाती है, खारे पानी के लिए ये सब जानी जाती है, थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। उम्मीद है ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। मैं थोड़ा सा मैप और दूसरा लेता हूँ, शायद उसमें कुछ और अच्छे से क्लियर किया हो, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको समझ में आ जाएगा डिसअपॉइंटमेंट और क्या बोलते हैं कि मैकेले। ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर कहीं कैरी होगी, सॉरी ये हमारी कैरी हो गई, ठीक है। उस कनर्जी हमें मिल जाएगी, कनर्जी मिलेगी कि नहीं मिलेगी इसमें, हाँ ये हमारी हो गई कनर्जी। तो यहाँ पर थोड़ा सा और क्लियर होगा। तो ये चार लेक आप याद रखेंगे, ये क्या है, खारे पानी की झील है, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग बात करेंगे और भी झीलें हैं, ठीक है, और भी झीलें जैसे अर्शियन की झीलें, अर्शियन ने बोलेंगे अमारले बोलेंगे, अर्शियन नहीं बोलेंगे, अमारले जो झील है वो सबसे बड़ी झील मानी जाती है ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। ओके, तो झीलें इतनी झीलें वैसे बहुत सारी हैं, मैं थोड़ा सा और आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करूंगा तो झीलें इसमें बहुत सारी हैं, ठीक है, और सभी पेपर में कभी कभी पूछी भी जा चुकी हैं, ठीक है। यहाँ पर यदि मैं गिनती करवाऊँ तो लगभग देखिए एक तो हो गई कैरी हो गई, लेकराय हो गई, ठीक है, दूसरी हो गई हमारे पास कोलान झील हो गई, कुनाल यहाँ पर हो गई, ठीक है, इसके बाद बाली झील यहाँ पर हो गई, ठीक है, इसके बाद मूर झील, ये हमारी हमारी क्या है, मूर झील है, ठीक है, और और भी गैगरी झील हमारे पास ये हो गई। तो कई झीलें हैं, ठीक है, कई झीलों के से मिलकर के ये बना होता है। तो झीलें इतनी हैं, देखिए झीलें पूछी नहीं जाती, पूछी जो जाएंगी जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है वो है नदी, कौन सी, वो है मुरे और फिटजायर, ठीक है, दो नदियां यहाँ पे मिलेंगी, मुरे और फिटजायर, उसको थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है, वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि मुरे फिटजायर जो है ना वो एक्चुअली क्या करती है कि वो मकर रेखा को चार बार काटती है। ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैं इसको इंडिकेट कर रहा हूँ, ठीक है। चार बार क्या करती है, ये मकर रेखा को काटती है। यहाँ पर थोड़ा सा आप देखेंगे ये वाला एरिया, ये हमारी क्या है, फुटजाय है, फिटजाय। तो फिटजाय क्या करती है, ये लगभग चार बार मकर रेखा को काटती है। कहीं पॉइंट हो तो लिख लीजिएगा। ये कहाँ किस श्रेणी में मिलती है, ये ग्रेट डिवाइन श्रेणी में मिलती है फिटजाय, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे मुरे की। Murray very very most important. Murray की जो सहायक नदी है वो डार्लिंग है, ठीक है। मुरे की जो सहायक नदी है वो कौन सी, डार्लिंग है। यहाँ पर थोड़ा सा देखेंगे, ये हमारे पास होगी मुरे झील, ठीक है, ठीक है, मुरे झील। और ये निकलती क्या है, ये भी क्या निकलती है, ग्रेट डिवाइन श्रेणी से निकलती है। कहाँ से निकलती है, ग्रेट डिवाइन, मैंने बताया था ग्रेट डिवाइन वाला एरिया जो है वहाँ से निकलती है, ओके। और इसकी सहायक डार्विन डार्लिंग हो गई, और भी इसकी सहायक नदी है जैसे लॉकलॉन हो गई, ठीक है, और भी दो तीन है, ये याद रखिएगा। ये गिरती कहाँ है, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कहीं पर भी मैप में बहुत कम देखने को मिलेगा। यदि आप ऑनलाइन मैप देखेंगे तब आपको वहाँ मिल जाएगा। ये गिरता है एनकाउंटर की खाड़ी में। कहाँ गिरती है, एनकाउंटर की खाड़ी में, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। मुरे कहाँ गिरती है, एनकाउंटर की खाड़ी में। और यहीं पर स्पेंसर की भी खाड़ी होती है, ये भी आप याद रखें। गार्डनर झील भी यहीं पर इसी के आसपास है, और टॉरेंस, टॉरेंस झील भी यहीं पर है। अगारे, ब्लांस, ये बहुत सारी झीलें यहाँ पर, आप जितनी कवर करेंगे उतनी आपको कम पड़ जाएंगी, ठीक है, ओके। तो झील हो गई हमारे पास, और हमारे पास नदियाँ, दो नदियाँ यहाँ पर स्पेसिफाई मिलेंगी, ठीक है। अब यहाँ की हम लोग बात करेंगे जलवायु की। जलवायु कैसी, तो मैंने बताया कि किसी भी आइलैंड हो, किसी भी महाद्वीप पे अधिकतर तीन तरह की जलवायु पाई जाती है। मरुस्थलीय हो जाती है, उष्णकटिबंधीय हो जाती है, और एक हमारी होती है महाद्वीपीय जलधारा, ठीक है। तीन तरह की जलधारे अधिकतर पाई जाती है, ठीक है, क्योंकि हर एक एरिया में ऐसा एरिया आएगा जहाँ मरुस्थल, मरुस्थल होगा, जहाँ कोस्ट उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होगा, ठीक है, वो सब। तो पहले हम लोग देखेंगे उष्णकटिबंधीय मानसून। तो उष्णकटिबंधीय मानसून जो होता है वो एक्चुअली कहाँ पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में, तो वो पाया जाता है इस वाले एरिया में, ठीक है, इस वाले एरिया में, उत्तर वाले एरिया में, ठीक है, ये वाला जो एरिया ऊपर देखेंगे ना, ऊपर वाला एरिया को, तो वहाँ पर आपको ये जो एरिया आपको मिलेगा वो है उष्णकटिबंधीय, ठीक है, उष्णकटिबंधीय, क्योंकि मकर रेखा वाला है। और आप जानते हैं उष्णकटिबंधीय की परिभाषा क्या होती है, जो कर्क और मकर रेखा के बीच का एरिया वो उष्णकटिबंधीय होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो ठीक है, उष्णकटिबंधीय हो गया। फिर इसके बाद हम लोग बात करेंगे ये क्यों जाने उष्णकटिबंधीय, आप जानते हैं वहां पर वर्षा ज़्यादा होती है, ठीक है। अब जब वर्षा ज़्यादा होगी तो जैव विविधता भी, जैव विविधता भी बहुत होगी और बड़े बड़े वन भी वहाँ पे पाए जाएंगे, इसलिए जानी जाती है। फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं किसकी, हम बात करेंगे मरुस्थलीय जलवायु की। तो मरुस्थलीय जलवायु जो है वो एक्चुअली पश्चिमी एरिया में पाई जाती है। कहाँ? क्योंकि ये मरुस्थल का एरिया है, यहाँ पर झीलें बहुत है पर पानी की मात्रा बहुत कम है। दो तिहाई जो ऑस्ट्रेलिया का हिस्सा है वो मरुस्थलीय है, ठीक है। पश्चिमी भाग में ज़्यादा पाई जाती है और इसे प्यासी भूमि का क्षेत्र भी कहा जाता है, ठीक है। और एक एरिया होता है क्वींसलैंड। क्वींसलैंड आपको मैं दिखा देता हूँ, एक मिनट वेट करिएगा। हाँ, ये हमारा जो देख रहे होंगे ये हमारा क्या है, क्वींसलैंड वाला एरिया है। ध्यान रखिए, इसको थोड़ा अपने दिमाग में रखिएगा। ये हमारा जो इतना पूरा एरिया है वो क्वींसलैंड आता है, ठीक है। क्वींसलैंड का जो एरिया है वो एक्चुअली जो जाना जाता है वो वृक्ष और घास के लिए जाता है, दोनों ही मिक्स है। यहाँ पर घास और वृक्ष दोनों ही है, ठीक है। और यहाँ पर वन्यजीव की मात्रा, मात्रा क्या है, बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में है। और कंगारू के लिए तो आप जानती हैं ऑस्ट्रेलिया पूरा फेमस है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, जलवायु हो गए। और एक जो जलवायु और हम इसको इंडिकेट करते कर सकते हैं जिसे हम लोग शीतोष्ण जलवायु बोलते हैं। ये भी, ये कहाँ पाया जाता है, न्यू, न्यू साउथ वेल्स, ठीक है। जो शीतोष्ण जलवायु मिलेगी वो आपको कहाँ मिलेगी, न्यू साउथ, साउथ वेल्स में, ठीक है। यह शीतोष्ण घास के मैदान के लिए एक्चुअली जाना जाता है, जिसे हम लोग डाउन्स के नाम से भी जानते हैं। तो डाउन्स का मैदान कहाँ मिलता है, वो मिलता है हमें ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। पशुचारण और कृषि पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। ऑस्ट्रेलिया की जो जीडीपी है वो पशुचालन और इसी पे ही ज़्यादा डिपेंडेंट है, ठीक है। एक धारा और बात कर ले, एक जलवायु की बात कर लेते हैं। ये चुटपुट चुटपुट वाली है, वो कभी कभी पेपर में पूछी जाती है, जैसे ब्रिटिश तुल्य जलवायु, ये एक्चुअली जो है ये विक्टोरिया वाले एरिया में होता है। विक्टोरिया आपको देख रहे हैं, ये नीचे वाला एरिया जो है ये विक्टोरिया का है। और यहीं पर पछुआ पौने, पछुआ पौनों को मैंने बहुत अच्छे से अफ्रीका वाले लेक्चर में कवर किया है कि पछुआ पौने क्या होती हैं और वो उसका रूप कैसे डिग्री के हिसाब से बदलता है। यदि वो आपको जानना है तो वो आप अफ्रीका देखिए जाकर, ये 35 मिनट में पूरा अफ्रीका मैंने कवर किया है, उसको भी जाकर देख ले। तो पछुआ पौनों का कॉन्सेप्ट मैंने बहुत अच्छे से वहाँ पर क्लियर किया। ओके, ठीक है, खत्म करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं भूमध्य एरिया, जो भूमध्य सागरी जो जलवायु होती है उसके हम लोग बात करते हैं। और हम लोग अब आ जाएंगे पर्थ और एड वाले एरिया में, ठीक है।
इस एरिया को जरा थोड़ा ध्यान से आप इंडिकेट करिए। ये हमारा पर्थ, ये हमारा एडिलेड हो गया और ये हमारा पर्थ वाला एरिया हो गया। ये एक्चुअली जो है वो भूमध्य सागरी जलवायु के लिए जाना जाता है, क्योंकि यह शीतोष्ण जलवायु में वर्षा और ग्रीन जो गर्मी का मौसम होता है वहाँ पर शुष्क हवा चलती है, ठीक है, जिसके द्वारा जो रसदार फल होते हैं यहाँ पर पैदा होते हैं। ये पर्थ वाला एरिया और ये एडिलेड वाला एरिया। उम्मीद है ये भी आपको समझ में आ रहा है। मैप को बहुत बार आपको देखना पड़ेगा तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे कि ये एरिया एक्चुअली कहाँ पड़ता है, ठीक है, ये जो एरिया है वो कहाँ पड़ेगा, ठीक है। तो ये किस लिए जाना जाता है, ये रसदार फलों के लिए जाना जाता है, ठीक है। ओके, अब थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं, वीडियो देख लेते हैं कितना लंबा हो गया, पंद्रह मिनट का वीडियो हो गया। चलिए इस वीडियो में हम लोग इतनी चीज़ें देखेंगे। इसके बाद अगले वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे स्थानीय पौने क्या है और खनिज क्या है और क्या बोलते हैं कौन कौन से खनिज और फल और किसानी यानी खेती यहाँ पे की जाती है, ठीक है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.